दोस्तों, आप जानते हैं कि अगर सबसे वफादार जानवर की बात की जाए तो उसमें सबसे पहला नाम कुत्ते का आएगा और विदेशी लोग अपने पालतू कुत्ते से बहुत ज्यादा प्यार भी करते हैं। लेकिन आज हम आपको एक बहुत ही अजीबोगरीब बात बताने वाले हैं कि आखिर विदेशों में महिलाएं कुत्ते क्यों पालती है और सऊदी अरब में मोटी औरतें अपने कुत्तों के साथ ऐसा क्या करती है कि वो पतली हो जाती है। प्यारे साथियों, ये सब देखकर और सुनकर आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आखिर ये दुनिया किस तरफ जा रही है और हमारी इस दुनिया में लोग क्या क्या शैतानी काम करने लगे हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि विदेशी देश जर्मन में आखिर कुत्ते क्यों पाले जा रहे हैं। जर्मनी में बहुत सी ऐसी लड़कियां हैं जो लड़के के बजाय एक कुत्ते के साथ रहती है और ये सारी जिंदगी शादी ही नहीं करती है और सिर्फ कुत्ते को अपना जीवन साथी समझकर सारी जिंदगी गुजार देती है। कई औरतें अपने पति के मर जाने के बाद कुत्तों को अपने साथ रख लेती है और जर्मनी की औरतों का मानना है कि कुत्ते किसी भी मर्द से ज्यादा वफादार होते हैं। इसलिए देखा जा सकता है कि जर्मन की औरतें जितना प्यार अपने कुत्ते से करती है, शायद ही वो अपने बच्चे से करती हो। रात को ये औरतें कुत्ते के साथ एक ही बेड पर सोती है और एक ही बर्तन में खाना खाती है। दोस्तों, एक रिपोर्ट के मुताबिक जर्मनी में कई ऐसी लड़कियां भी हैं जो शादी करने से पहले अपने होने वाले पति के आगे ये शर्त रखकर शादी करती है कि वो हनीमून पर अपने कुत्ते को भी साथ लेकर जाएंगी। और दोस्तों, जर्मनी औरतें डॉग सेंटर से ही कुत्ते के पिल्ले को लेकर आती है और बाकायदा एक फॉर्म भी भर्ती करती है कि वो कुत्ते की परवरिश बहुत ही अच्छे ढंग से करेगी, क्योंकि इन डॉग सेंटर में हर तरह की नस्ल के कुत्ते मौजूद होते हैं और इन कुत्तों को एक औरत के साथ रहने के लिए हर तरह की ट्रेनिंग भी दी जाती है। दोस्तों, जर्मनी में कई घर ऐसे भी हैं जहां पर सभी परिवार के मेंबर्स का एक अलग अलग कुत्ता होता है और इसी कारण यहाँ पर कुत्तों की कीमत बहुत ज्यादा है और ये कीमत इंडिया की करेंसी के हिसाब से 2 से 25 लाख तक हो सकती है। दोस्तों, सऊदी अरब में पहले कुत्ते को नरगिस माना जाता था, लेकिन धीरे धीरे सऊदी अरब में भी विदेशी रुझान बढ़ता जा रहा है और यहाँ की औरतों का रुझान कुत्तों को पालने में ज्यादा नजर आने लगा है। खासतौर पर अरबी औरतों का मानना है कि वो पालतू कुत्ता रखने से मोटापे का शिकार नहीं होती है। आखिर वो कैसे मोटापे का शिकार नहीं होती है, ये भी आपको बताते हैं। दोस्तों, चलिए जानते हैं उस रिपोर्ट के बारे में जो हाल ही में सऊदी अरब से सामने आई है कि मोटापे का शिकार या मोटापे से डरने वाली अरबी महिलाएं कुत्ता क्यों पालती है और इसके साथ क्या ऐसा जुड़ा है जो इन महिलाओं को पतला रखता है। दोस्तों, इस मामले में दो तरह की बातें सामने आई हैं, जिसमें से तो एक तो शर्मनाक है और ये सच है। दोस्तों, पहली रिपोर्ट के मुताबिक औरतों का कहना है कि वो कुत्तों को इसलिए पालती है कि कुत्ते को बाहर जब वो रोज घुमाने लेकर जाती है तो इस बहाने से उनकी एक्सरसाइज हो जाती है और कुत्ता उनको हमेशा भगाए फिरता है, जिससे वो हमेशा स्मार्ट रहती है। जबकि अपने दिन भर के कामों की वजह से ये शायद ही एक्सरसाइज के लिए समय निकाल पाती है, क्योंकि अगर घर में पालतू कुत्ता होगा तो आप जानते हैं कि कुत्ते को बाहर घुमाने ले जाना पड़ता है और इसी बहाने महिलाओं की एक्सरसाइज भी हो जाती है। दोस्तों, इस पहली रिपोर्ट को बेशक आसानी से समझा जा सकता है और इस बात में लॉजिक भी समझ में आता है, लेकिन अब आप दूसरी रिपोर्ट को देखकर शर्मसार हो जाएंगे। दोस्तों, आपने अक्सर कुत्तों में आदत जरूर देखी होगी कि कुत्ते अपने मालिक या मालकिन के पैरों को अपने जीभ से चाटते रहते हैं। और दोस्तों अगर आप कुत्ते को अपनी गोद में बैठाएंगे तो वो आपका मुंह चाटने लगेगा। लेकिन दोस्तों कुत्ता अपने कुदरती स्वभाव के कारण ऐसा करके अपना प्यार जताता है। साथ ही आपको ये पता होगा कि कुत्ते को सूंघने की शक्ति बहुत ज्यादा होती है। खोजकर्ता के मुताबिक कुत्ता अगर अपनी मालकिन में शारीरिक तब्दीली महसूस करे, मतलब कि अगर एक औरत प्रेग्नेंट हो जाए तो कुत्ता अपनी मालकिन के पेट के अंदर बच्चे को स्मेल कर लेता है और जिसके कारण वो अपनी प्रेग्नेंट मालकिन का पेट चाटने लगता है। लेकिन कई रिपोर्ट के मुताबिक कुत्ते को अपनी मालकिन के पेट के अंदर से कई बार ऐसी स्मेल आती है जिससे वो पेट चाटता है, और वो चाहे प्रेग्नेंट हो ना हो। और दोस्तों अरब में अरबी औरतें अपने पालतू कुत्तों से अपना पेट चटवाती है, क्योंकि उनका मानना है कि कुत्ते की जीभ के लार से पेट की जो मसाज होती है वो कभी भी पेट को बढ़ने नहीं देती या बढ़े हुए पेट को कम कर देती है। दोस्तों है ना बहुत ही अजीब बात। अब आखिर ये बात किस हद तक ठीक हो सकती है, या सभी महिलाएं इस बहाने कुछ और ही परम आनंद को महसूस करती है? क्योंकि एक अमेरिकन research के मुताबिक बताया गया है कि औरतों में कुत्ते रखने का रुझान इसलिए ज्यादा होता है क्योंकि कुत्ते को जिस्म के किसी भी हिस्से को चाटने की आदत डाली जा सकती है। इसलिए बाकी दोस्तों आप खुद समझदार हैं कि उनका मतलब क्या था, और शायद हो भी सकता है कि ऐसा मुमकिन हो, तभी ज्यादातर महिलाओं में इन कुत्तों को पालने का रुझान ज्यादा पाया जाता है। तो दोस्तों आखिर में आप इसके बारे में क्या कहेंगे, हमें comment में लिखकर जरूर बताएं। और अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करें। और साथ ही दोस्तों ऐसी ही और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ लगे बेल के बटन को दबाकर ऑल के ऑप्शन को भी जरूर सेलेक्ट करें। धन्यवाद।